बिहार में अजब गजब कारणा में होते ही रहते हैं कभी प्रशासन की नाकामियों का ठीक राग चुहों पर फोर दिया जाता है तो कभी अपराधियों के मनोवल के आगे पुलिसिया वेवस्था भी चर्मड आ जाती है और तो और सरकारी संपती को तो माफिया अपनी जागीर समझते हैं तभी तो अब से कुछ दिनों पहले ही सासा राम में लोहे का पुल बिग गया था समस्तिपूर मंडल में रेल का इंजन, कुर्णी में स्वास केंद्र और तो और विहार के भूमी सुधार मंत्री राम, सुरत राय के विधान सवा छेत और राय में पंचायत ववन तोड़ कर उसका मलवा और इट तक को बेच दिया गया था और अब राजधानी पटना में सरकारी जमीन को भूमाप्या द्वारा बेच दिये जाने का संसनी खेज मामला सामने आया है यह मामला दानापूर अंचल छेतर का है डीम डॉक्टर चंदर शेकर सिम के आदेश पर इस मामले की जाच कराए गए तो इसका खुला सा हुआ जाच अधिकारी ने सरकारी जमीन की रजिस्ट्री को रद करने की अनुशन सा की है इधर इस मामले में पटना सदर के रजिस्ट्री कारयाले और दानापूर अंचल कारयाले के सत्यापन के जमीन की रजिस्ट्री होने के मामले में करमचारियों पर कारवाय की तलवार लटक गई है दानापूर अंचल के रुकनपूरा मौजा के थाना संख्या 18, थाता संख्या 21, थेसरा संख्या 9 जो खतियान में गयर मजरूवा खास दर्ज है इस जमीन में से 9.375 सुन्य डिसमिल भूमी बिजय पासवान द्वारा डीड संख्या 1, 3, 4, 3 सुन्य दिनांग 9 अक्टूवर 2021 को ग्यानेंद नात को बेच दी गई मामले की जाच दानापूर के DCLR द्वारा की गई जाच में पाया गया यह भूमी मौजा रुकनपूरा थाना 18, थाता 21, खेसरा संख्या 9 रकवा खतियान में 89 डिसिमिल भूमी गैर मजरुवा मालिक गड़ा के रूप में दड़ है यह भूमी पहले ही प्रशासन ने 13 महादलित परिवारों को बंदोबस्त कर दी थी गड़ा होने के कारण महादलित इस पर कब जा नहीं कर पाया परती जमीन को देख भूमाफियाओं ने फरजी दस्तावे तयार कराया और उसे बेच दिया गया जमीन की चोहदी में उत्तर और दक्षिन हिस्से में नीजी भूमी दिखाया गया जबकि पूरी जमीन सरकारी है जाच अधिकारी ने इसकी सूचना बीम और दानपूर सीयो को भेज दी है सरकारी जमीन की कोई रजिस्ट्री नहीं करा ले इसके लिए अंचल कार्यालों में निवंधन कार्यालों को फरस्ताव भेजा जाता है प्रस्ताव में अपने अपने अंचल की सरकारी जमीन को रजिस्ट्री कार्याले लोग कर देते हैं ताकि उसकी कोई रजिस्ट्री नहीं करा ले लेकिन अंचल कार्याले और निवंधन कार्याले के कर्मियों की अंदेखी से सरकारी भूमी की रजिस्ट्री हो गई आपको बताते कि हाल ही में मुझहपरपूर के साहवगंज प्रखंड के जगदीशपूर पंचायत के सामुदाइक भवन और उपस्वासकेंडर की जमीन बेच दी गई थी और किसी को पता भी नहीं चला दरसल जमीन उस पोते ने पेची जिसके दादा ने जमीन राज्येपाल को दान में दी थी मामला सामने तब आया जब खरिदार ने जमीन पर अपना कभजाजावाना सुरू किया दरसल भूस्वामी राम विलासी ने 8 दिसमबर 1995 को खाता नंबर 85 और 2 खस्रा नंबर 1303 से 7 डिसी मिल और 1289 से 3 डिसी मिल जमीन विहार सरकार को दान में दे दी दान में दी गई जमीन पर सामुदाई भवन और उपस्वास केंडर का निर्मान हो गया लेकिन भूस्वामी के पोते ने मूटी रकम लेकर खाता नंबर 85 और खस्रा नंबर 1303 से 2 डिसी मिल जमीन गाओं के ही हरेंद राय को 8 दिसमबर 2021 को रजिस्ट्री करा दे जब खरिदार ने जमीन पर अपना कबजा जमाना सुरू किया तो लोगों को शक होने लगा जमीन का कागल निकाला गया तो दान में दीगर जमीन के बिक्री होने का पता चला ऐसे में अब देखना ये है कि आखिर कब तक प्रसासन ऐसी घटनाओं पर रोक लगाने में कामयाब हो पाती है